साथियों नमस्कार। रानीवाड़ा में विधानसभा सीट पर चुनावी तस्वीर साफ हो गई है। यहाँ मुख्य मुकाबला कांग्रेस के रतन देवासी और बीजेपी के नारायण सिंह देवल के बीच होगा। पिछले विधानसभा चुनाव में दोनों प्रत्याशी आमने सामने थे, जिसमें नारायण सिंह देवल ने चौंतीस सौ पाँच वोटों से ये चुनाव जीता। रतन देवासी ने अपना पहला विधानसभा चुनाव 2003 में रानीवाड़ा से लड़ा। इससे पहले उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुए चुनाव में यह सीट कांग्रेस के रतन राम चौधरी ने जीती थी। अगले चुनाव में यानी 2003 में पार्टी ने चेहरा बदला और रतन देवासी को टिकट दिया। उनके सामने भाजपा के अर्जुन सिंह देवड़ा थे। परिणाम में देवड़ा ग्यारह हजार सात सौ पचानवे वोट से जीत गए। इस तरह देवासी अपने पहले चुनाव में हार गए। इसके अगले चुनाव 2008 में रतन देवासी वापस पार्टी के प्रत्याशी बनाए गए और 19,802 वोट से जीते। देवल ने पहला चुनाव 2008 में भाजपा के दिग्गज नेता पूर्व पशुपालन और बिसुका मंत्री अर्जुन सिंह देवड़ा की जगह लड़ा था और चतुष्कोणीय मुकाबले में देवल को हार का सामना करना पड़ा, जिसमें कांग्रेस से रतन देवासी विजयी रहे थे। जिसके बाद में उन्होंने 2013 में 34,000 और 2018 में 3400 मतों से कांग्रेस के रतन देवासी को लगातार दो बार हराया। साथियों, रानीवाड़ा में नारायण देवल और रतन देवासी में बहुत ही बड़ा मुकाबला होने वाला है। तो आप भी अपनी कमेंट में राय बता सकते हैं कि कौन जीतेगा इन दोनों में से। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और फेसबुक पेज पर आप पहली बार आ रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो करके ज़रूर जाए। धन्यवाद।